नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका राजस्थान के खास बुलेटिन में। रुक करेंगे तमाम खबरों की तरफ। महंगाई के खिलाफ रैली में Priyanka Gandhi ने केंद्र सरकार और BJP की रीति नीति पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार जनता के लिए काम नहीं कर रही, ये सिर्फ गिने चुने उद्योगपतियों के लिए काम कर रही है और केंद्र की सरकार झूठ, लालच और लूट वाली सरकार है। और गोवा में एक उद्योगपति के कोयल को इधर से उधर ले जाने के लिए लोगों की मर्जी के खिलाफ सड़क बना रहे। और उन्होंने कहा कि मोदी पर्यटन में व्यस्त है, उन्होंने दुनिया घूम ली लेकिन दिल्ली में किसानों से बातचीत करने नहीं जा पाए। BJP कहती है कि सत्तर सालों में कुछ नहीं हुआ। मैं चुनौती देती हूं कि एक कोई संस्थान ऐसा बता दें जो शिक्षा के लिए BJP ने इन सात सालों में बनाया। प्रियंका ने लोगों के सामने अपनी एक शिकायत भी की। उन्होंने कहा कि जब चुनाव आता है तो BJP के लोग जाति, धर्म, चीन, पाकिस्तान की बात करने लगते हैं और जब चुनाव हो तो इस BJP की सरकार से जवाब मांगे और उनसे पूछे कि आपने लोगों के लिए क्या किया है और किसान को देने के लिए पैसा नहीं है तो हजारों करोड़ों का विमान क्यों खरीदा गया है। और उन्होंने कहा कि ये लोगों की भी जिम्मेदारी है कि वो BJP सरकार से जवाब मांगे। और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि तमाम राज्य सरकारें वित्त संकट में है और केंद्र चुप है और विकास योग्य और राज्य सरकारें करेंगी। संकट आएगा राज्य पार कर सकती है और कोरोना का संकट आया राजस्थान से मोड़ रहा है। और नरेंद्र मोदी पहले ऐसे प्रधानमंत्री है जो मुख्यमंत्री के पद का जवाब नहीं देते और ये सरकार घमंड से चल रही है। और रैली में Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी, Priyanka Gandhi शामिल हुए। और सोनिया गांधी और राहुल के पहुंचने के बाद रैली में chief of defence staff Bipin Rawat और अन्य सैन्य कर्मियों को श्रद्धांजलि भी दी गई। और वहीं महंगाई के मुद्दे पर केंद्र सरकार को घेरने के लिए रविवार को Congress जयपुर में महंगाई हटाओ रैली का किया गया और इस रैली में सोनिया गांधी, Priyanka Gandhi और राहुल गांधी शामिल हुए। और रैली के दौरान राहुल गांधी ने कहा कि देश में दो शब्दों की टक्कर है, एक शब्द हिंदू और एक हिंदुत्व। मैं हिंदू हूं लेकिन हिंदुत्ववादी नहीं हूं। महात्मा गांधी हिंदू थे और गोडसे हिंदुत्ववादी। और राहुल ने कहा कि देश के सामने कौन सी लड़ाई है और लड़ाई किसके बीच में, कौन सी विचारधाराओं के बीच में। आप जानते हो कि दो जीवों की एक आत्मा नहीं हो सकती, वैसे ही दो शब्दों का एक मतलब नहीं हो सकता और हर शब्द का अलग मतलब होता है। देश की राजनीति में आज दो शब्दों की टक्कर है और इनके मतलब अलग है और एक शब्द हिंदू, दूसरा शब्द हिंदुत्ववादी है और ये एक चीज नहीं है, ये दो अलग शब्द हैं और इनका मतलब बिल्कुल अलग है। उन्होंने आगे कहा कि मैं हिंदू हूं मगर हिंदुत्ववादी नहीं हूं और ये सब हिंदू है मगर हिंदुत्ववादी नहीं है। और आज मैं आपको हिंदू और हिंदुत्ववादी के बीच में फर्क बताना चाहता हूं। महात्मा गांधी हिंदू और गोडसे हिंदुत्ववादी थे। चाहे कुछ भी हो जाए हिंदू सत्य को ढूंढता है और मर जाए, कट जाए, पिस जाए, हिंदू सच को ढूंढता है और उसका रास्ता सत्याग्रह है और पूरी जिंदगी सच को ढूंढने में निकाल देता है। और महात्मा गांधी ने आत्मकथा लिखी, माय एक्सपीरियंस विद यूथ, और मतलब पूरी जिंदगी उन्होंने सत्य को समझने के लिए बिता दी और अंत में एक हिंदुत्ववादी ने उनकी छाती में तीन गोली मारी। और वहीं जैसलमेर की पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज लगातार इतिहास रचे और यहाँ स्वदेशी डिजाइन और तकनीक से विकसित stand off anti tank missile का शनिवार को सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया और रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन और भारतीय वायुसेना ने संयुक्त ऑपरेशन में ये सफलता मिली है और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने टीम को बधाई भी दी। रक्षा मंत्रालय ने कहा कि उच्च तकनीक के साथ स्वदेशी विकास रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर भारत की ओर मजबूत कदम है। वायुसेना के लिए विकसित की गई ये मिसाइल हेलीकॉप्टर से 10 किलोमीटर तक के दायरे में दुश्मन को टारगेट करेगी और इस मिसाइल को डीआरडीओ की अलग-अलग लैब के साथ कोऑर्डिनेशन और भागीदारी में हैदराबाद के अनुसंधान केंद्र इमारत ने विकसित किया। डीआरडीओ के अध्यक्ष सी जी सतीश रेड्डी ने कहा कि एसएएनटी मिसाइल का सफल परीक्षण स्वदेशी रक्षा क्षमताओं को और बढ़ाएगा और इससे कुछ दिन पहले डीआरडीओ ने ओडिशा स्थित एकीकृत परीक्षण केंद्र से सतह से हवा में मार करने वाली VL S R S A M missile का सफल परीक्षण किया था, जो भारतीय नौसेना के अग्रिम पंक्ति के पोतों पर तैनात की जाएगी। और वहीं उनके प्रवक्ता ने बताया कि टेस्टिंग अपने सभी मिशन को पूरा करने में सफल रही और डीआरडीओ ने अपने Twitter हैंडल पर इस मिसाइल का स्लो मोशन वीडियो रिलीज किया और इसमें हेलीकॉप्टर से इस मिसाइल को छोड़े जाने की तस्वीरों को देखा जा सकता है। स्वदेशी हथियार निर्माण की श्रृंखला में संत मिसाइल का टेस्ट तीसरा परीक्षण है और इसके साथ भारतीय वायुसेना के बेड़े में शक्तिशाली हथियारों की तादाद भी बढ़ेगी। और रक्षा मंत्रालय ने कहा कि स्वदेशी रक्षा उपकरण और हथियार उन्नत तकनीक के साथ बनाए जा रहे हैं और ये आत्मनिर्भर भारत की दिशा में आगे बढ़ते कदम है।